आ जाइए टाइप नंबर 12 को देखिए। टाइप नंबर 12 क्या कहा है, यहीं से आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी स्टार्ट होना शुरू होता है, जहां पर आपके जो सवाल हैं वो Tangent के ऊपर आते हैं। Tangent के बारे में मुझे कुछ खास बताने की तो जरूरत है नहीं, आपको पता है Tangent का मतलब स्पर्श रेखा जो Circle को किसी एक पॉइंट पर, किसी एक बिंदु पर टच करे, ठीक है, जो किसी एक बिंदु पर स्पर्श करे उसको हम कहते हैं स्पर्श रेखा। लेकिन एक Circle के कितने Tangent हो सकते हैं अगर हम बात करें तो, तो अगर हम बात करते हैं किसी एक Circle के बारे में, कोई भी एक Circle है, जैसे मानो ये एक Circle है, इसके कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, तो इसके अनंत स्पर्श रेखाएं हो सकती है। एक इसको यहाँ से टच करके जाएगी, दूसरी यहाँ से कर सकती है, तीसरी यहाँ से कर सकती है। इसमें कोई फिक्स नहीं है, कोई फिक्स नहीं है कि एक Circle का एक ही स्पर्श रेखा होगा, एक Circle के अनंतों स्पर्श रेखाएं हो सकते हैं। लेकिन वहां पर दिक्कत नहीं आती है। दिक्कत कहाँ पर आती है? दिक्कत आती है आपको दो Circle के केस में। दो Circle के केस में भी कब, तब ये प्रॉब्लम आती है जब दो Circle एकदम ऐसे दूरी पर हो, ये पहला पॉइंट हो जाता है। दूसरा हो जाता है कि जब ये दो Circle जो हैं एक दूसरे को टच कर रहे हो ऐसे, तब कितने Tangent बनेंगे। और तीसरा पॉइंट तब आता है जब यहाँ पर ये दो Circle एक दूसरे को ऐसे काट रहे हो, ठीक है, जब ये दो Circle एक दूसरे को ऐसे काट रहे हो तो हमारा एग्जामिनर पूछता है बताओ कितने Tangent बनेंगे। तीन केसेस आपके सामने दिख रहे हैं। एक अकेले Circle में इनफाइनाइट स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, लेकिन जब दो Circle ऐसे हों या दोनों टच कर रहे हों या दोनों एक दूसरे को काट रहे हों, देख रहे हो पहले इनके बीच की दूरी कितनी ज्यादा थी, फिर इनके बीच की दूरी थोड़ी कम हो गई, फिर तो इतना दूसरे में एक दूसरे में प्यार मोहब्बत हो गया कि एक दूसरे के ऊपर जो है भाई साहब ये तो चढ़ ही गए, समझ रहे हो, इतना प्यार मोहब्बत हो गया कि जा रहे हैं हाथ में हाथ पकड़ के, ये वाली कहानी हो गई है। तो जब दूर थे तो कितने Tangent अपने बीच में ला सकते थे, फिर जब दोनों टच हुए तो कितने Tangent ला सकते थे, और जब एक दूसरे के ऊपर आए तो कितने Tangent आ सकते थे। तो Tangent का मतलब क्या होता है, स्पर्श रेखाएं होती हैं। अगर हम बात करें तो एक Tangent अगर हम उस समय यहां पर बनाते तो एक Tangent इनका ये हो जाता, हो जाता, देखते चलो। दूसरा Tangent क्या हो जाता, यहाँ पर ये हो जाता। हम इसको ऐसे कह सकते थे कि भैया तुम इसको ऐसे भी टच कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। एक ऐसा Tangent ये भी हो जाता जो दोनों को ऐसे टच करके निकल जाता, ठीक। तीसरा हम इनको ये भी कह सकते थे कि एक Tangent तुम्हारा ये भी आता और ऐसे आता और ऐसे निकल जाता कि पता ही नहीं चलता, ठीक है, कैसे निकलता ये देखो यहाँ पे ऐसे निकल जाता इसको टच करके। तो ये हो गया हमारा तीसरा Tangent. और चौथा Tangent सेम तरीके से क्रिसक्रॉस मेथड से हमारा यहाँ पर हो जाता, जो इनको एकदम इस तरीके से टच कर देता, ठीक।
तो इसके अंदर टोटल कितने टेंजेंट हो गए? तो आप बोलोगे सर इसके अंदर टोटल कुल मिला के चार हो गए, एक, दो, तीन और चार। तो इसके अंदर कितने टेंजेंट हैं मेरे दोस्त? इसके अंदर कुल मिलाकर चार टेंजेंट है। कितने हैं? चार हैं। ये चार का विभाजन पता है कैसे है? दो जमा दो से है। ये दो कैसे हैं? तो एक ऐसा टेंजेंट जो दोनों को ऊपर ऊपर छूकर चला जाए उसको कहते हैं direct common tangent. उसको क्या कहते हैं? direct common tangent, डीसीटी कहते हैं। डीसीटी का मतलब क्या होता है? जो एकदम ऐसे टच करके चला जाए उसको direct common tangent कहेंगे। तो ऐसे direct common tangent कितने हैं? तो बोलोगे सर दो direct common tangent हो गए। और जो दूसरा होता है उसको कहते हैं ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, जो इसे कट्टम कुटाई खेलता है ना उसको बोलते हैं ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, टीसीटी बोलते हैं। यानी दो Circle को चार टेंजेंट टच करते हैं, जिसमें दो जो होता है वो direct common tangent होता है और जो दो होता है वो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट होता है। फिर बात करते हैं यहाँ पर कि अब यहाँ पर इस Circle को टच करेगा तो कितने टेंजेंट टच करेंगे। तो बोलोगे सर देखो यहाँ पर ये दो जो हैं ये ऐसे ऊपर ऊपर टच कर लेंगे, ठीक है। क्या बोलोगे सर? देखिए यहाँ पर सिंपल सा है कि एक यहाँ पर आएगा ऐसे टच करके चला जाएगा, दूसरा कौन होगा सर? दूसरा यहाँ नीचे होगा, ठीक है। दूसरा कौन होगा? तो दूसरा यहाँ पर नीचे आ जाएगा। और तीसरा वाला कौन होगा? तो तीसरा वाला ये होगा सर जो एकदम बीच से इनको छू के निकल जाएगा। यानी यहाँ पर अगर हम बात करें तो टोटल कुल मिला के कितने टेंजेंट हैं? तो यहाँ पर टोटल तीन टेंजेंट हैं। कितने टेंजेंट हैं? तीन टेंजेंट हैं। और ये तीन टेंजेंट में कितने विभाजन हैं? तो बोलोगे सर दो इसमें direct common tangent है, तो दो डीसीटी है और एक जो है वो क्या है? ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट है जो दोनों को टच कर रहा है, ठीक है। आपसे इतने डिटेल में नहीं पूछता कि डायरेक्ट क्या है ट्रांसवर्स क्या है, सिंपल पूछता है कितने टेंजेंट हो गए। और तीसरा केस आ जाता है हमारा यहाँ पे। इस वाले केस में आप देखोगे तो क्या बीच से कोई लाइन जा सकता है? तो नहीं जा सकता, यानी सिर्फ ऊपर ऊपर से एक जाएगा और एक नीचे नीचे से जाएगा, बस यही कहानी हो सकती है और इसके अलावा नहीं। तो इसमें कितने आ जाते हैं? दो टेंजेंट आ जाते हैं और ये दोनों के दोनों क्या होते हैं? तो दोनों के दोनों direct common tangent होते हैं। तो अभी तो हम आपको ये पढ़ा रहे हैं कि कितने टेंजेंट टच करते हैं, बाद में आपको अभी दो कदम आगे चलने के बाद हमें ये भी देखना है कि जो ये टेंजेंट आते हैं इन टेंजेंट की लंबाई भी हमसे पूछी जाती है, ठीक है। जो स्पर्श रेखाएं यहाँ पर दी गई हैं इस स्पर्श रेखा की लंबाई पूछी जाती है, जैसे परीक्षा में आपका ये direct common tangent का लंबाई पूछा जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपसे ये ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का भी यानी डीसीटी और टीसीटी का भी मान कैसे होता है जब दो Circle पास में होंगे। देखो उसमें भी तीन केस बनते हैं, उसमें भी तीन केस बनते हैं, इस बात को ध्यान रखो। जब दो Circle दूरी पर होंगे तो डीसीटी का मान कितना होगा, टीसीटी का मान कितना होगा। जब दो Circle एक दूसरे को टच कर रहे होंगे तो डीसीटी का मान कितना होगा, टीसीटी का मान कितना होगा।
और जब दो Circle एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए होंगे तो यहाँ पर सिर्फ direct common tangent बन रहा है, ट्रांसवर्स तो बन नहीं रहा, तो उस केस में सिर्फ हमसे डायरेक्ट का लेंथ पूछेगा। पहले आपसे एग्जामिनर ये बता रहा है, पहले मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि कितने टेंजेंट होते हैं, फिर हम आगे चल के पढ़ेंगे जो ये टेंजेंट होते हैं उनकी लंबाई हम कैसे निकाल सकते हैं। और ये मेंसुरेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। Circle का एक यही प्रॉपर्टी है जो Circle के अंदर जान डालता है और बढ़िया तरीके से उसके सभी चीज़ों को सेटिस्फाई करवाता है। तो ये बातें सारी की सारी यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में लिखवा दी है मैंने, समझाने के लिए तो मैंने आपको क्लास में बता दिया, लेकिन आप उसको कैसे समझ सकते हो, आपका समय भी बर्बाद ना हो। इतनी बातें मैंने कही है तो वो आप नोट डाउन भी कर लो। तो ये सारी की सारी पॉइंट हमने लिखवा दी है कि देखो ऐसा होता है कि जब दो Circle होते हैं तो इस तरह के दो टेंजेंट होते हैं, हर बात यहाँ पर लिखा गया है। केस नंबर वन, जब यहाँ पर इस तरीके से दो Circle टच करे, फिर जब दो एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई करे, हर बात लिखा गया है। अब आ जाता है case number D. Case number D क्या होता है वो जान लो। इसमें तीन केसेस मैंने पढ़ाए और चौथा केस क्या होता है कि देखो पहले ये लोग काफी दूर थे, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद ये हुआ कि दोनों करीब आए, फिर उसके बाद क्या हुआ कि ये दोनों एक दूसरे को ऐसे टच किए, ठीक है। और चौथा केस मैं आपको बता रहा हूँ, चौथा केस क्या होता है वो भी देख लो, ठीक है। चौथा केस भी बड़ा लाजवाब केस होता है, वो भी आपके पेपर में पूछा जाता है। केस नंबर फोर में हमारी कहानी ये हो जाएगी कि एक Circle ऐसे रहेगा, दूसरा Circle इसके अंदर बना दोगे और बोलेगा कि ये दोनों ऐसे टच कर रहा है, देखते चलो। मतलब कहते नहीं है कि उंगली पकड़ लिया, ठीक है, उंगली दिया पकड़ने को तो हाथ ही पकड़ लिया, वही बात है। थोड़ा सा करीब क्या आने दिया, ये तो मेरे अंदर ही आके जगह बना लिया। पहले क्या थे काफी दूर, फिर आए पास में, फिर एक दूसरे को ऐसे काट दिया और फिर हो गया उसके अंदर। तो यहाँ पर जैसे जैसे ये कहानी बढ़ते चली जाती है, इनके टेंजेंट एक एक से कम होते चले जाते हैं। यहाँ पर थे चार, यहाँ पर थे तीन और यहाँ पर थे दो, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आएगा एक और वो इसको ऐसे टच करके चला जाएगा। तो यहाँ पर बनता है सिर्फ और सिर्फ एक टेंजेंट, यहाँ पर बनता है सिर्फ और सिर्फ एक टेंजेंट। समझ में आ गया? तो चार, तीन, दो और एक, और कंडीशंस क्या होते हैं वो आपको पता ही है। तो ये सारी बातें हमने यहाँ पर लिखवा दी है। चार अगर टेंजेंट बनते हैं तो दो डायरेक्ट और दो ट्रांसवर्स, तीन टेंजेंट बनते हैं तो दो डायरेक्ट और एक ट्रांसवर्स, फिर हमारा अगर दो टेंजेंट बनता है दोनों डायरेक्ट, फिर हमारा एक बनता है तो ये डायरेक्ट, ठीक है। चारों टेंजेंट हो गए। चारों के ऊपर सवाल भी पूछा जाता है, चारों के ऊपर सवाल भी पूछा जाता है। और जो पांचवा केस अगर हम इसके अंदर कर दें तो पांचवा तो एकदम कहते नहीं है, एकदम मन ही बढ़ जाएगा वैसा वाला कहानी है। पांचवा में क्या होगा कि यदि ये वाला Circle, ठीक है, इसको थोड़ा सा और अंदर हम करके लेते आते हैं ताकि पांचों केस को हम आपको एक ही बार बता पाएं, एक ही स्थान पर बता पाएं, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा वन टेंजेंट और पांचवा हो जाएगा हमारा कौन सा, एकदम बीच में, जैसे ब्रिटिश साम्राज्य का हम एग्जाम्पल देके हम आपको इसको समझा सकते हैं, एकदम बीच में। तो यहाँ पर हो जाएगा कितना टेंजेंट, जीरो टेंजेंट।
ब्रिटिश साम्राज्य भारत में कैसे आया, ठीक है, कैसे उसने पूरे के पूरे भारत को एक्वायर किया। तो पहले कहा कि हम दूर से ही बिजनेस करेंगे, दूर से बिजनेस करेंगे, ठीक है, तो बराबर प्रॉफिट हो रहा था, दो भारत सरकार को जा रहा था, दो इनको जा रहा था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि फिर वो थोड़े से करीब आए, थोड़े से करीब आए तो इनको, ये ब्रिटिश साम्राज्य है ऐसे समझ लो, इनको दो पार्ट का प्रॉफिट हुआ तो हमारे भारत सरकार को एक हुआ। फिर दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करने लगे, एक दूसरे के मार्केट को कोलैप्स करने लगे, तो उसके बाद सिर्फ ब्रिटिश सरकार का फायदा हो रहा है, भारत का हो ही नहीं रहा। फिर एक दूसरे के अंदर आ गए, ऐसे समझ लो, तो सिर्फ एक टेंजेंट बना। और फिर बाद में ऐसा हुआ कि पूरा का पूरा इन्होंने एक्वायर ही कर लिया और ये बना दिया हमारे भारत सरकार को इतना छोटा, ठीक। तो इस तरीके से कहानी हुई, जीरो एक दो तीन चार, ठीक है, पांच केसेस बनते हैं। हर जगह पर हमें टेंजेंट की वैल्यू भी निकालनी है। पहले ये जानना है टेंजेंट बनते कितने हैं और कैसे बनता है, और हम फिर जानेंगे कि उनका जो वैल्यू होता है, जो लंबाई होती है वो कितनी होती है और कैसे निकालते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि पहले हमें क्या पढ़ना है, पहले हमें ये पढ़ना है कि कितने कितने टेंजेंट बनते हैं, और फिर उसके बाद हम ये पढ़ेंगे उन टेंजेंट्स की लंबाई कितनी होगी, ठीक है। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का लंबाई कितना होगा, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का लंबाई कितना होगा। हम सिंपल दो Circle को मानकर चलेंगे कि दोनों Circle अगर दूरी पर हैं तो डायरेक्ट कितना होगा और ट्रांसवर्स कितना होगा। फिर उसके बाद हम उनके दूरी को कम करते जाएंगे और वो फॉर्मूला और आपस में सिमटता चला जाएगा। पहले हम लोग पढ़ते हैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट के बारे में कि हम डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट को कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको थोड़ा सा साइड करो और हेडिंग डालो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लंबाई कैसे आ जाएगी। मेंसुरेशन में मैं आपको सीधा का सीधा फॉर्मूला बता दूंगा, इस बात को ध्यान रखना, वहां पर जरूरत नहीं पड़ेगी हमें इसको प्रूफ करने की, क्योंकि ये थोड़ा सा प्रूफ जो है वो हमारे लिए जरूरी हो जाता है, ठीक है, ध्यान रखने के लिए कि भैया ये आया तो आया कैसे। अब डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट क्या होता है। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की अगर हम बात करें तो जैसे ये समझ लो, इन दोनों को टच करने वाली स्पर्श रेखा, एक ऐसी रेखा जो दोनों को क्या कर सके, जो दोनों को टच कर सके। जैसे यहाँ पर मैंने कहा कि तुम दोनों को जो टच करेगी ना, वही लाइन तुम्हारी क्या कहलाएगी, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। अब यहाँ पर एक बात को समझो, जैसे मानो इस Circle की रेडियस क्या है, इस Circle की रेडियस कैपिटल आर हो गई, इस Circle की रेडियस क्या हो गई, स्मॉल are हो गई। और मुझे कहां से कहां तक की लंबाई पता करनी है, मुझे जो है ए से बी तक की लंबाई पता करनी है। कॉल आ रहा है किसी का, बच्चे हैं एकदम परेशान करके रख देते हैं, कॉल पे कॉल दागे जाएंगे, एक बार ना उठाओ तो समझ ही नहीं आता है। अब अगर मुझे यहाँ पर ए बी की लंबाई पता करनी है तो मैं ए बी के लंबाई को कैसे पता करूंगा। बहुत आसान काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप इसको ए बनाओ और यहाँ पर इसको बी बनाओ। आप देखो मेरी बात को समझना, यहाँ पर एंगल कितने का बन रहा है, नब्बे, और यहाँ पर भी एंगल कितने का बन रहा है, नब्बे का बन रहा है। अगर हम यहाँ पर छोटा सा कंस्ट्रक्शन और कर दें, जैसे Circle को थोड़ा सा आप और नीचे लेके चले आओ, आप इसको और नीचे लेके चले आओ, तब थोड़ा सा समझाने में जो है वो आसानी हो जाएगा। और ये जो हो गया एक तरीके से मैंने कहा ये भी 90 बना रहे हैं, ये भी 90 बना रहे हैं, इनके बीच की दूरी जो होती है उसको हम कहते हैं डिस्टेंस बिटवीन their centre. मेरी बात को समझना, ये जो दूरी होती है ना इसको हम कहते हैं कैपिटल डी। कैपिटल डी का मतलब उनके सेंटर के बीच की दूरी कितनी है। ये सेंटर के बीच की दूरी कभी डी होती है, कभी ये दोनों जब चिपक जाएँगे तो इनकी दूरी आर प्लस आर हो जाएगी, एक दूसरे को काटेंगे तो आर माइनस आर हो जाएगी, एक दूसरे के अंदर आ जाएँगे तो ये डिस्टेंस जीरो हो जाएगा। तो वही हम कहते हैं यहाँ पर कि देखो जब इनके सेंटर काफी काफी दूर हैं तो इसके डिस्टेंस को हम डी कह देते हैं, इसका रेडियस कैपिटल आर, इसका रेडियस स्मॉल आर। अब मुझे अगर यहाँ पर ये पता करना है तो मैंने कहा कि देखो कुछ नहीं करना, इस रेखा के पैरेलल ये वाली रेखा है, क्योंकि ये दोनों 90 है तो इस रेखा को थोड़ा आगे तक और बढ़ाओ, मानो यहाँ तक आपने बढ़ा दिया, ठीक। और उसके बाद इस रेखा को आप और आगे बढ़ा के यहाँ पर 90 का कोण बनाओ। असल में आपने किया क्या है वो देखते चलो, छोटा सा काम किया और कुछ नहीं किया है। मैंने कहा एक रेक्टेंगल बना लो, मैंने कहा देखो ये वाली जो तुम्हारी लाइन है इसी के पैरेलल एक और लाइन तुमने बना दिया, जब इसके पैरेलल तुमने एक और लाइन बना दिया, ये भी 90 है तो तुम्हारा ये भी 90 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारा 90 आ रहा है, यहाँ पर भी आपका 90 आ जाएगा, पैरेलल हो गया। तो ये वाली वैल्यू इसके बराबर, यानी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी डिस्टेंस बिटवीन their centre. अब आप मुझे बताओ ये वैल्यू पूरा का पूरा कैपिटल आर और ये वैल्यू स्मॉल आर, तो ये भी पूरा का पूरा कैपिटल आर, जितना ये है उतना ये होगा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा कैपिटल आर, और जिसमें ये जनाब है स्मॉल आर, तो ये वाली वैल्यू जो आएगी ये कितनी आएगी, आर माइनस आर आएगी। तो ये जो टेंजेंट ए बी होगा, इस टेंजेंट ए बी का मान क्या होगा, तो बोलोगे सर टेंजेंट ए बी का मान, ये टेंजेंट क्या है, हाइपोटेनस है, और हाइपोटेनस है तो परपेंडिकुलर के स्क्वायर में बेस के स्क्वायर को जोड़ेंगे, परपेंडिकुलर का स्क्वायर हो जाएगा डी स्क्वायर और बेस हो जाएगा हमारा आर माइनस आर का होल स्क्वायर, और इसका लगा देंगे रूट। तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का फॉर्मूला क्या होता है, दोबारा से समझना। इन दोनों के बीच में ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कौन था, तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट यहाँ ए बी था। हमने क्या किया, यहाँ से बी को थोड़ा सा और लंबा खींच दिया ताकि यहाँ पर ये बराबर लंबाई का एक रेक्टेंगल हमारा बन जाए। अगर ये आर है तो आर के ही लंबाई का यहाँ पर हमने एक और लाइन खींचा। ये दोनों के बीच में 90 था तो ऊपर वाले दोनों बराबर, यानी ये डी था तो पीछे वाला भी डी, परपेंडिकुलर डी हो गया, ये आर माइनस आर हो गया, तो हाइपोटेनस हमने निकाल दिया, ठीक है। तो इस तरीके से डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की वैल्यू कितनी आ गई, D square plus R minus R का होल स्क्वायर। अब जो उसके बाद दूसरा आएगा वो आएगा हमारा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। क्या आ जाएगा, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। और ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट भी बहुत आसान होता है वैल्यू निकालना, उसका भी डायरेक्ट आप निकाल सकते हो। छोटी सी बुद्धि का बस प्रयोग करो, अपना जो छोटा बुद्धि है ना जो पीछे लगा हुआ है, बस उसका प्रयोग करोगे, आँखों से सब कुछ दिखता है, देखने का बस वो होना चाहिए, ठीक है। अब ये मानो एक बड़ा Circle है और ये हमारा हो गया छोटू Circle. अब ये छोटू Circle और बड़ा Circle में कहानी क्या होता है, तो टेंजेंट की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे, इन दोनों के बीच के सेंटर की दूरी को क्या कहते हैं, इन दोनों के बीच के सेंटर की दूरी को डी कहते हैं, ठीक।
तो आप जरा एक छोटा सा काम करो, देखो ये Tangent कहाँ कहाँ टच कर रहा है, आप वो देखो। तो बोलोगे सर यहाँ टच कर रहा है, यहाँ टच कर रहा है, तो ये एंगल यहाँ 90 का बनाएगा तो इसको कैपिटल आर कहो, यहाँ पर टच करेगा तो ये स्मॉल are बनाएगा, 90 का कोण बनाएगा। हमने आपको ये कहा कि इसको थोड़ा सा और लंबा खींचो, इसको थोड़ा सा और लंबा खींचो, मतलब इसको तुम उतना बना दो जितना ये है। अगर ये आर है ना तो आप इसको पूरा का पूरा और लंबा खींचो। अब और लंबा खींचोगे तो ये नब्बे है और यहाँ पर नब्बे है, ऑल्टरनेट एंगल अगर नब्बे और नब्बे के हो जाएंगे तो ये दोनों के दोनों लाइनें क्या कहलाएंगी, पैरेलल कहलाएंगी। जब ये दोनों की दोनों लाइनें आपकी पैरेलल कहलाएंगी, आप इनके सेंटर को यहाँ जोड़ोगे तो आप मुझे खुद बता दो यहाँ पे दोस्त कि आपने यहाँ पर कहा सर ये आर है और ये वैल्यू अगर आपकी कैपिटल आर होगी तो ये भी कैपिटल आर होगी, क्योंकि ये अपने आप में अब एक रेक्टेंगल बन गया। गौर से देखो तो ये तुम्हारा रेक्टेंगल बन गया, बन गया अपने आप में रेक्टेंगल। बोलोगे बहुत शानदार सर, ठीक है। तो ये अगर आपका आर है तो ये भी आपका आर हो जाएगा। अब जरा इस वाले ट्रायंगल में आ जाओ, इस वाले ट्रायंगल में, तो इस वाले ट्रायंगल में तुम्हारा ये क्या हो गया, तो डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर हो गया। ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या हो गई, आर प्लस आर हो गई। तो जितना आपका ये Tangent होगा, यानी हम अगर ए बी का नामान यहाँ पर कहे तो जो ये ए बी होगा वही आपका ये भी होगा, और यहाँ पर कौन हमारा कितने का है, नब्बे का, क्योंकि ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं। अगर ये नब्बे तो ये भी नब्बे, यानी जितना हमारा ए बी होगा उतना ही हमारा एक्स वाई भी होगा। बोलो तो हम कहेंगे सर ए बी जो आएगा वो एक्स वाई के बराबर आएगा, और वो ये हमारा क्या हो जाएगा, गौर से देखो, एक मिनट रुक जाओ। तो हमारा ये क्या हो जाएगा, हमारा एक्स वाई की वैल्यू, यानी हाइपोटेनस के स्क्वायर में से बेस के स्क्वायर को घटा देंगे। तो बोलोगे sir D square minus R plus R का होल स्क्वायर का रूट, ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्स कॉमन Tangent. तो दोनों में देखो माइनस ही होता है, यहाँ पर D square plus R minus R का होल स्क्वायर और यहाँ पर हो जाएगा आपका D square minus R plus R का होल स्क्वायर। तो ये दो चीजों का फाइनली जो कंक्लूजन है वो मैंने यहाँ पर लिखवा दिया है। एक जगह जो है यहाँ पर एक जगह छोटा सा यहाँ मिस्टेक हुआ है मुझे जहां तक लगता है, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ पर जो है ना माइनस आएगा, d is the distance between them, और ए बी की वैल्यू जो होगी वो माइनस में होगी दोस्त। एक छोटा सा जो है यहाँ नुकसान है, और यहाँ पर नुकसान क्या है ये समझो, यहाँ पर एक छोटा सा मिस्टेक हुआ है वो देखो, ये जब नब्बे होगा ना तो ये हाइपोटेनस होगा, ये हाइपोटेनस होगा तो बोलेंगे परपेंडिकुलर का स्क्वायर। ये देखो हाइपोटेनस अगर हमारा होगा तो यहाँ पर एबी की वैल्यू यहाँ माइनस में आएगी। ये छोटा सा करेक्शन कर लेना आप लोग। तो अल्टीमेट जो हमारा दो कंसेप्ट आएगा वो हमारा क्या आएगा, direct common tangent निकालना है, ये माइनस का साइन होता है, तो बोलेंगे D square minus R minus R का होल स्क्वायर। और अगर तुम्हें यहाँ पर इसको निकालना है तो बीच में तुम्हें क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। फॉर्मूला सेम है, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, D square minus R minus R का होल स्क्वायर और D square minus R plus R का होल स्क्वायर। यही बातें यहाँ पर पूरे तरीके से कही गई हैं कि अगर दोनों के बीच में डिस्टेंस जो होता है वो बराबर हो जाता है तो ये रूट टू आर आर हो जाता है। हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो दो Circle जिसकी रेडियाई पच्चीस है और नौ सेंटीमीटर है, एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करती हैं।
एक दूसरे को कहाँ पर देखो, ये ट्रांसवर्स वाले में क्या था कहानी, छोटा सा जो मिस्टेक हुआ था वो क्या था, असल में यहाँ पर 90 का कोण बन रहा था, तो ये वैल्यू हमारी जो थी वो थी हमारी आर माइनस आर, और ये 90 का बन रहा था तो ये हमारा परपेंडिकुलर था, ये हमारा बेस था और ये हमारा हाइपोटेनस था। तो हाइपोटेनस में से परपेंडिकुलर घटाएंगे तो हमारा यहाँ पर बेस आ जाएगा, इसीलिए D square minus R minus R का होल स्क्वायर। उसी तरीके से यहाँ पर ये हमारा हाइपोटेनस है, तो हाइपोटेनस में से इसको घटाएंगे तो यहाँ आ जाएगा। दोनों में फॉर्मूला सेम होता है, डी स्क्वायर माइनस, बस अंतर में यहाँ पर क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है और यहाँ पर आपका माइनस हो जाता है, ठीक। और जब ये दोनों के बीच की दूरी बराबर हो जाती है, जब ये दोनों के बीच की दूरी बराबर हो जाती है, यानी अगर हम बात करें ये दो Circle ऐसे बराबर तरीके से एक दूसरे को छू लेते हैं, ठीक है, तो इनका जो डी होता है ना, देखो फिर उस केस में क्या होगा कि आपने यहाँ डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट लिखा, तो ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हमारा ए बी हो गया, तो ये ए बी का जो मान हो गया ना यहाँ पर, ये जो ए बी का मान हो गया दोस्त, ये ए बी का मान कैसे निकलता है, जैसे मानो इसका रेडियस आर है और इसका रेडियस स्मॉल आर है और ये इनके बीच के डिस्टेंस है, डिस्टेंस की वैल्यू कितनी हो जाती है, आर प्लस आर हो जाती है। तो हमने पढ़ा था अभी कि डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, डी का स्क्वायर, ठीक है। हमने पढ़ा था अभी कि डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की वैल्यू डी का square minus R minus R का होल स्क्वायर होता है, होता है। अब इनके बीच की डिस्टेंस जब कुछ है ही नहीं और इनके बीच की डिस्टेंस आर प्लस आर की वैल्यू है, तो डी के जगह पर आप आर प्लस आर रखोगे तो क्या होगा, आर प्लस आर का whole square minus R minus R का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो बोलोगे हाँ सर इतना तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर तो क्या होगा, A plus B A minus B, यानी आर प्लस आर और प्लस आर माइनस आर, ये हो जाएगा ए प्लस बी और फिर उसके बाद ए माइनस बी यानी R plus R minus R plus R, ठीक है। तो हमारा क्या होगा, माइनस आर से स्मॉल आर खत्म, तो बोलोगे सर टू आर आ जाएगा, और यहाँ पर माइनस आर से ये खत्म, ये बोलोगे सर टू आर आ जाएगा, रूट में आ जाएगा, ठीक है। तो आप बाहर दो निकाल दोगे तो टू रूट आर आर हो जाएगा। तो ये हमारा डायरेक्ट हम फॉर्मूला कह सकते हैं कि जब दो Circle टच करते हैं तो ये जो बीच में रेड वाला डिस्टेंस होता है ना, ये हमारा हो जाता है किसके, तो ये हमारा हो जाता है टू रूट आर आर के, ठीक है, टू रूट आर आर के। और दो Circle है, उनकी रेडियस इतनी और इतनी है और एक दूसरे को वो एक्सटर्नली टच करते हैं। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की वैल्यू बोलिए बताओ, यानी हमें इतना बात पता है, ठीक है, हमें इतना बात पता है कि एक Circle ये हो गया, दूसरा Circle हमारा ये हो गया, ये दोनों एक दूसरे को इसे एक्सटर्नली टच करते हैं, मानो समझो एक्सटर्नली टच करेंगे और बोलेगा कि एक तुम्हारा कॉमन टेंजेंट है, ये जो दोनों को टच करके चला जाएगा, ये टेंजेंट की तुम्हें लंबाई बतानी है। अब बताओ जब दोनों के बीच में डिस्टेंस हमारा नहीं रहता है तो इसकी वैल्यू क्या होती है, अभी बताया था two root under R one R two, two root under R one R two, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। तो अगर हम डिस्टेंस की यहाँ पर बात करें सीधा का सीधा, तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, ठीक है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट बराबर टू रूट आर वन की वैल्यू कितनी है सवाल में, तो पच्चीस है, are to की वैल्यू कितनी है, नौ है, इसका रूट हमारा दो इंटू पाँच इंटू तीन आएगा, कितना आ जाएगा, पाँच तीन पंद्रह इंटू दो तीस आ जाएगा। Option number B for Baahubali correct answer होगा।
ठीक है, आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फोर में देखो। एग्जाम्पल नंबर फोर में कहा है the distance between the centre of two equal centre, ठीक है, जिसकी रेडियस हमारी तीन है और दस सेंटीमीटर है, कहा गया है the distance between the centre of two equal circle each of radius each of radius three centimetre is ten centimetre. बीच की दूरी को दस सेंटीमीटर दिया गया है, दोनों के रेडियस को तीन और तीन बताया गया है। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट पूछा है। Transverse common tangent, transverse common tangent का फॉर्मूला याद रखना है। क्या याद रखना है? Distance between their centre minus minus R minus R, ठीक है, माइनस आर प्लस आर का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। डायरेक्ट में ये माइनस में आता है, ट्रांसवर्स में यहाँ प्लस आता है, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। डिस्टेंस कितना दिया गया है, दस, तो यहाँ पर लिखेंगे दस का स्क्वायर। दोनों की रेडियस कितनी है, पहले की रेडियस तीन, दूसरे की भी तीन, तो तीन जमा तीन यानी छह का स्क्वायर। दस के स्क्वायर में से छह का स्क्वायर घटाएंगे हमारा आठ आ जाएगा। Option number D for Devsena is the correct answer. सौ में से छत्तीस घटाओ चौसठ, चौसठ का रूट कितना आएगा, आठ आएगा। क्लियर हो गया। तो फॉर्मूला ध्यान रहना चाहिए। डायरेक्ट देखो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट में प्लस आता है और डायरेक्ट में माइनस आता है, टी में प्लस आता है और डायरेक्ट में माइनस आता है। याद करने के लिए ऐसे भी कर सकते हो कि देखो टी वाला जो है, टी वाला कहीं ना कहीं ये प्लस का साइन है, टी वाला प्लस है तो प्लस आएगा बस, और एक अगर प्लस आ गया तो दूसरा ऑटोमेटिक क्या होगा, दूसरा माइनस होगा। इस तरीके से याद कर सकते हो। आ जाओ एग्जाम्पल नंबर छह देखो। एग्जाम्पल नंबर छह कहा गया distance between centre of two circle having radii इतना इतना इस इतना, what is length of transverse common tangent. कर लोगे, फॉर्मूला लगा लोगे, दोनों का रेडियस भी दिया गया है आपको और दोनों के बीच में क्या दिया गया है, डिस्टेंस भी दिया गया है। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट सीधा बोलोगे, सीधा का सीधा सर टीसीटी बराबर, टीसीटी बराबर अभी बताया था डी स्क्वायर माइनस आर जमा आर का होल स्क्वायर। ठीक है, आप मुझे बताओ डी की वैल्यू कितनी है, तो बोलोगे सर दस है, तो यहाँ पर लिखेंगे सर दस का स्क्वायर। दोनों के रेडियस को जोड़ोगे, साढ़े चार और साढ़े तीन कितना होगा, आठ, तो दस में से आठ घटाओगे तो कितना आएगा, खुद बता दो। दस आठ का छह का ट्रिपलेट बनता है, यानी ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बहुत शानदार, क्लियर हो गया। सेम तरीके से आ जाओ यहाँ पे, पेपर का पूछा हुआ क्वेश्चन है। दो Circle की रेडियाई दी है, एक का छह सेंटीमीटर दूसरे का तीन सेंटीमीटर। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लंबाई आठ है, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लंबाई आठ है, distance between their two centre. अब देखो यहाँ पर क्या दे दिया गया है, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लंबाई दे दी है, दोनों का रेडियस का जोड़ दे दिया है और डिस्टेंस पूछा है, तो क्या डिस्टेंस आप नहीं निकाल लोगे? सेम फॉर्मूले का इस्तेमाल करके यहाँ पर आप डिस्टेंस निकाल लोगे, ये अब आपकी जिम्मेदारी है। अगला सवाल देखो क्या है, दो की रेडियस है, एक की सात है और एक की दो है और उनके बीच में सेंटर की दूरी इतनी है, length of direct common tangent, ठीक है, पूछा गया है, तो length of direct common tangent आप बता सकते हैं। ये सभी क्वेश्चंस हमने आपको प्रैक्टिस के लिए दिए हैं।
जितना ज़्यादा प्रैक्टिस उतना ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर, जितना कम प्रैक्टिस उतना ज़्यादा जो है कंफ्यूजन हो जाएगा।
यार देखो, वीडियो अच्छी लगती है ना तो लाइक ज़रूर किया करो यार। आप लोगों के लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलती है, बहुत हिम्मत मिलती है और पढ़ाने की, और अच्छा करने की, और बढ़िया कंटेंट लेकर आने की। और साथ में वीडियो को हर जगह पे शेयर भी किया करो।